Driving licence का टेस्ट देने के लिए आते हैं तो किन मराहिल से गुजरते हैं, कहाँ पे आप फेल होते हैं, कौन सी गलतियाँ जो आप लोग करते हैं जिस वजह से इनको आपको मजबूरन फेल करना पड़ता है।
कोन्स को टच किए बगैर इस ट्रैक को कवर करेंगे। कुछ लोग रिवर्स लगाते लगाते फोर्थ में जा रहे हैं। 90 परसेंट जो लोग पास हो रहे हैं वो एप्लीकेशन की हेल्प की वजह से हो रहे हैं।
Driving licence test के लिए जब भी कोई आता है तो सबसे पहले होता है sign test, e sign test. पहले साइन टेस्ट होता था, अब आजकल ई साइन टेस्ट हो रहा है, इलेक्ट्रॉनिक होता है। तो उसमें भी बहुत से लोग फेल हो जाते हैं। उस ई साइन टेस्ट में ऐसा क्या होता है और लोग फेल क्यों हो जाते हैं जो भी ड्राइवर हजरात आते हैं?
गलतियाँ ये करते हैं लोग कि जी उनको अवेयरनेस नहीं है, उनको पता नहीं है कि कंप्यूटर जो सवाल मेरे से पूछ रहा है वो क्या है। कुछ लोग अनपढ़ हैं, फिर उसके लिए हमारे पास ऐसा कोई निज़ाम नहीं है कि हम उसको पास करवा सकें साइन टेस्ट में। उसके लिए उनको स्कूलिंग में या आ, किसी ऐसे स्कूल में दाखिला लेना चाहिए कि वो सीख सकें थोड़ा बहुत।
ठीक है, प्रोसेस क्या होता है? मतलब ई साइन टेस्ट में दस सवाल पूछे जाते हैं, दस में से कितने सवालों के जवाब देना ज़रूरी होता है और उसी वक्त ही पता चल जाता है फेल है या पास है?
हाँ जी, उसी टाइम रिज़ल्ट जनरेट हो जाता है। हमारे साथ एक प्रिंटर अटैच होता है सिस्टम में, वो उसी टाइम रिज़ल्ट देता है। अब कुछ लोग पाँच भी नहीं कर पाते, हम देखते हैं इधर। अब पहले उनकी एप्लीकेशन पे तैयारी करवाते हैं, उनको बताते हैं कि आप फिफ्टीन डेज़ के बाद आइएगा ताकि आपका पास होने का रेट जो है वो चांस बढ़ जाए। हमारी कोशिश होती है कि वो जो दूसरी दफ़ा कम अज़ कम आया वो पास होके जाए यहाँ से।
अब हम चलते हैं गाड़ी की तरफ, जिस गाड़ी में टेस्ट के लिए बैठते हैं जो ड्राइवर हजरात आते हैं, तो वहाँ जाके बताइएगा कि ड्राइवर हजरात जो हैं कौन सी गलतियाँ कर रहे थे और आप कौन सी नोट कर रहे थे। सर, रोड टेस्ट के लिए जब भी कोई ड्राइवर इस तरह गाड़ी में बैठता है तो वो क्या क्या हरकतें करता है और आप उसकी कौन सी कौन सी गलतियों को नोट कर रहे होते हैं और वो एक प्रोसेस मतलब कि एक क्या तरीक़ेकार होना चाहिए एक ड्राइवर के लिए जब वो टेस्ट के लिए आता है?
जब आप बैठेंगे तो आप अपनी सीट एडजस्टमेंट करेंगे, जो कि अमूमन वो नहीं करते लोग, नहीं करते, बॉदर नहीं करते, एडजस्ट हो जाते हैं उसी तरह ही।
अच्छा, ये भी नहीं करते।
आपको कंफर्टेबल होना चाहिए, आप ड्राइव कर रहे हो ना, टेस्ट देना है। सेकेंडली आपने अपना लेफ़्ट हैंड देखना है हैंड ब्रेक पे जाके कि क्या ये ऊपर है कि नीचे है। हैंड ब्रेक के बगैर कोई भी गाड़ी पार्क नहीं की जाती, और जब स्टार्ट करनी है तो ज़ाहिर है हैंड ब्रेक नीचे करेंगे तो वो फ्रीली मूव करेगी।
अब उसके बाद फिर क्या चीज़ें देखी जाती हैं?
उसके बाद जी स्टीयरिंग का उसने कंट्रोल देखना है। फिर वो गाड़ी को जब स्टार्ट करता है, मैं आपको थोड़ा सा डेमो दे के बताता हूँ। स्टार्ट करेगा, एक्सीलेटर पे पाँव से भी अंदाज़ा हो जाता है। फर्स्ट गियर में सीधा मूव करेंगे, कोन्स को टच किए बगैर इस ट्रैक को कवर करेंगे।
तो इसके अलावा गियर के हवाले से कौन सी कौन सी गलतियाँ होती हैं?
हाँ जी, कुछ लोग जो मतलब अनट्रेंड आ जाते हैं, अक्सर देखने में आया कि वो गियर शिफ्टिंग का उनको पता ही नहीं है कि इसका रूल क्या है। फर्स्ट गियर में जाने के लिए वो सेकंड गियर में जा रहे होते हैं। अब रिवर्स गियर का और फोर्थ गियर का आपको पता है, अगर आप ड्राइवर हैं तो आपको अंदाज़ा होगा रिवर्स और फोर्थ साथ साथ ही होते हैं। कुछ लोग रिवर्स लगाते लगाते फोर्थ में जा रहे हैं, गाड़ी बंद हो रही है वापस आते हुए।
तो ऐसे बंदे को हम लाइसेंस कैसे जारी कर दें?
तो ये बताएं कि ये जो कोन है इसका क्या मकसद होता है और इसके साथ लगने से क्या आप उसी टाइम इसको रिजेक्ट कर देते हैं या फेल कर देते हैं?
ये तो ट्रैक है ना, आप रोड पे भी कहीं कौन पड़ी हो आपने उससे दूर हट के गुजरना है। कुछ लोग चांस लेके भी नहीं क्वालिफाई क्वालिफाई कर पाते। तो ये चीज़ें जो हैं वो छोटी छोटी हमारे नेट पे सी टी पी एल का जो हमारा अपना चैनल है उस पर भी काफ़ी चीज़ें ये अपलोड की जा रही हैं, लोगों को अवेयरनेस दी जा रही है कि आप इधर आएँ तो पास होके जाएँ, हमें बड़ी खुशी होगी हम आपको लाइसेंस जारी करें अगर आप कैपेबल हैं। हमारे पास जो ज़्यादातर लोग आते हैं वो मिरर का इस्तेमाल नहीं करते, वो गर्दन घुमा घुमा के पीछे देख रहे होते हैं कि मैं रिवर्स कर रहा हूँ, वो अलाउ नहीं है। काइंडली ये ज़हन में रखें जी, ये मेजर गलती है। गर्दन घुमा के पीछे नहीं देखना आपने, आपने सिर्फ मिरर का इस्तेमाल करना है।
आखिरी सवाल ये बता दें कि आप बता रहे थे कि किसी को हम driving licence जारी करते हैं तो वो ताहयात होता है, सारी उम्र के लिए जारी होता है। तो ये कितनी बड़ी ज़िम्मेदारी होती है किसी को driving licence जारी करना और driving licence जारी करते हुए आप कितनी ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करते हैं?
जी, मैं ये समझता हूँ जिस सीट पे मुझे सी टी ओ साहबा ने लगाया है ये बहुत अहम और बड़ी सीट है मेरे लिए, क्योंकि ये लाइसेंस मैं जारी कर रहा हूँ लाइफ टाइम, किसी को भी मेरे साइन होंगे लाइसेंस जारी हो गया। अगर तो मैंने किसी गलत बंदे को जारी कर दिया है मैं कसूरवार हूँ इधर भी और आगे अल्लाह ताला के यहाँ भी। तो कोशिश करते हैं जी अल्लाह ताला को हाज़िर नाज़िर जानते हुए ईमानदारी से और खुलूस नीयत से काम करें, और हो भी रहा है तो इंशाअल्लाह ऐसा होता भी रहेगा। पूरे जितने भी हमारे लाहौर में दस के दस सेंटर हैं सब पे यही रूल लागू है, और हमने समझ लें हल्फ दिया हुआ है सी टी ओ साहबा को इंशाअल्लाह किसी ऐसे बंदे को लाइसेंस जारी नहीं करेंगे जो अहल नहीं है।
उम्मीद करते हैं कि इस रिपोर्ट को देखने के बाद आप लोग जो driving licence test के लिए आते हैं और जो गलतियां करते हैं उन गलतियों को रिपीट नहीं करेंगे और आप अपना driving licence test pass करवाएंगे और लाइसेंस लेके ही अपनी गाड़ियां और मोटरसाइकिल चलाएंगे। हमें दीजिएगा इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।